fans के बीच mc stan ने खोया अपना आपा। सेल्फी लेने आए लोगों के साथ रैपर ने की बुरी तरह से मारपीट। Controversial reality show Bigg Boss 16 के विनर mc stan इन दिनों खूब लाइमलाइट में है। स्टैन के नाम के साथ काफ़ी सारी कंट्रोवर्सीज जुड़े हुए हैं। अब इसी बीच अब्दुल रोजिक और mc stan के बीच का झगड़ा भी बढ़ता ही जा रहा है। तजाकिस्तान के सिंगर ने रैपर पर कई गंभीर आरोप भी लगाए हैं। इस कंट्रोवर्सी पर स्टैन अपनी चुप्पी बनाए हुए हैं, लेकिन इसी बीच mc stan का एक और वीडियो सामने आया है, जिसे देख fans के तो होश ही उड़ चुके हैं। इस वीडियो में स्टैन अपने ही fans के साथ बुरी तरह से मारपीट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसके बाद उन्हें सोशल मीडिया पर बुरी तरह से ट्रोल भी किया जा रहा है। जी हाँ, दरअसल mc stan इन दिनों इंडिया टूर पर है, जिसमें वो अलग अलग शहरों में कॉन्सर्ट कर रहे हैं। इसी बीच स्टैन का एक वीडियो सामने आया है, जिसने हर किसी के होश उड़ा दिए हैं। इस वीडियो में देखा जा सकता है कि स्टैन अपने बॉडीगार्ड के बीच कॉन्सर्ट में एंट्री लेते हुए नजर आ रहे हैं। तभी रैपर को fans घेर लेते हैं और उनके साथ सेल्फी की मांग करते हैं, लेकिन इस मौके पर स्टैन भड़क पड़ते हैं और सब पर चिल्लाना भी शुरू कर देते हैं। इतना ही नहीं, स्टैन वहां मौजूद लोगों से हाथापाई करते हुए आगे बढ़ते हुए भी नजर आए, लेकिन उनकी टीम के लोग रैपर को रोक लेते हैं। सोशल मीडिया पर यह वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो को देखकर कई लोगों ने स्टैन की औकात की भी बात तक कह दी है। आपको बता दें कि mc stan का नाम अब्दुल रोजीक भी मीडिया में बार बार लेते दिख रहे हैं। अब्दू की तरफ से सोशल मीडिया पर एक स्टेटमेंट भी जारी किया गया है, जिसमें उन्होंने स्टैन पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। अब्दू की टीम की तरफ से कहा गया है कि स्टैन ने कभी भी उनसे कॉन्सर्ट करने की कोशिश नहीं की गई है। इतना ही नहीं, स्टैन के मैनेजर ने अब्दू को कॉन्सर्ट से बाहर निकलवाया है और उनकी कार को भी तोड़ने की बात कही थी। पर आपका mc stan की इस वीडियो पर और उनके इस बिहेवियर पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।